सब्सक्राइब करें मेरे चैनल shipra joshi को और बेल बटन पर क्लिक करें लेटेस्ट रेसिपी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Hi guys, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आलू की मज़ेदार चाट की रेसिपी जो खाने में बहुत ही टेस्टी है और इसे आप घर पर बड़ी ही आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस को मीडियम फ्लेम पर सेट करके एक तवा रखेंगे और उस पर एक टेबलस्पून तेल डाल देंगे। तेल गरम होने के बाद आप इसमें इस तरह छोटे पीसेस में कटे दो उबले हुए आलू डाल दीजिए। मिला लेते हैं इनको। यहाँ पर हम आलूओं को चाट के लिए हल्का सा फ्राई कर रहे हैं, इससे ये बहुत ही टेस्टी बनेगा। ध्यान रखिए कि आपको इन्हें तलकर ब्राउन नहीं करना है, बस दो तीन मिनट के लिए इस तरह शैलो फ्राई कर लेना है। बीच में एक दो बार पलट लीजिए इनको ताकि ये सब तरफ से बराबर पक जाए। कुछ देर के बाद आलू इस तरह के हो जाएंगे। ऐसा होने पर हम इन्हें एक अलग बोल में निकाल लेंगे। आलू तैयार हो जाने के बाद आप इसी पैन में डालिए एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज और एक टमाटर। इन्हें भी हम दो तीन मिनट के लिए ऐसे ही पका लेंगे। यहाँ पर हम इनको पकाकर हल्का सा सॉफ्ट कर रहे हैं, इससे ये चाट में बहुत अच्छे लगेंगे। दो मिनट हो चुके हैं, प्याज टमाटर हमारे तैयार हैं। अब आप गैस बंद करके इन्हें एक बोल में निकाल लीजिए। इसके बाद हम लेंगे दो टेबलस्पून फेंटा हुआ दही। इसमें आप आधा टीस्पून बूरा चीनी डालिए और उसे अच्छे से मिला दीजिए। आलू चाट में थोड़ा सा मीठा दही डालने से उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हम एक बड़ा मिक्सिंग बोल लेंगे और इसमें सबसे पहले डालेंगे ये उबालकर फ्राई किए हुए आलू। फिर आप पकाए हुए प्याज और टमाटर डाल दीजिए। फिर हम इसमें एक छोटे साइज़ का बारीक कटा हुआ कच्चा प्याज और कच्चा टमाटर भी डाल देंगे। चाट में ये बहुत अच्छे लगते हैं। इसके बाद मसालों में जाएगा एक चौथाई टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून चाट मसाला, एक चौथाई टीस्पून रोस्टेड जीरा पाउडर, आधा टीस्पून पुदीना पाउडर, एक चौथाई टीस्पून काला नमक और एक चौथाई टीस्पून सफ़ेद नमक। फिर आप डालिए पाँच से छः छोटे अदरक के टुकड़े, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आठ से दस बूंद नींबू का रस, एक टेबलस्पून टमाटो केचप। आप चाहें तो इसकी जगह खट्टी मीठी इमली की चटनी भी यूज़ कर सकते हैं, पर ज़्यादातर हमारे घरों में टमाटो केचप ही इजीली अवेलेबल होता है, इसीलिए मैं यही यूज़ कर रही हूँ। फिर आप डालिए पहले से तैयार करके रखा हुआ दो टेबलस्पून मीठा दही और कुछ फ्रेश धनिए की पत्तियाँ। मिला देते हैं सारी चीज़ों को। आखिर में हम इसके ऊपर थोड़ी सी नमकीन डाल देंगे। यहाँ पर मैंने आलू भुजिया ली है, आप इसकी जगह अपनी पसंद की कोई भी और नमकीन ले सकते हैं। ध्यान दीजिए कि नमकीन को आप इसे सर्व करने से जस्ट पहले ही ऐड करें। ये आलू चाट बहुत ही मसालेदार और चटपटा होने के साथ साथ बनाने में भी काफ़ी आसान है। अगर आपके घर में कोई छोटी पार्टी हो तो आप इसे फटाफट से बनाकर स्टार्टर्स के रूप में सर्व कर सकते हैं। तो ये थी हमारी सिंपल और क्विक आलू चाट की रेसिपी। आप इसे घर पर जल्दी से ट्राई करके मुझे कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर बताइएगा। साथ ही वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। Thank you for watching.